बिग बॉस OTT तीम के कंटेस्टेंट अर्मान मलिक ने हाल ही में एक बयान दिया है, जिसमें उन्होंने खुद को पिछले सीजन के विजेता सिधार्थ शुकला से तुलना की है। अर्मान मलिक ने कहा, मैं सिधार्थ शुकला जैसा हूँ। सिधार्थ शुकला जो बिग बॉस के पिछले सीजन के विजेता रह चुके हैं, उनके फैन सिस्टुलना से खुश नहीं है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने अर्मान के इस बयान पर प्रतिक्रिया दी है। एक फैन ने लिखा, सिधार्थ शुकला एक ही है, और उनकी जगा कोई नहीं ले सकता। अर्मान मलिक ने अपने इस बयान के साथ यह भी कहा कि वे शो में अपने दम पर जीत हासिल करना चाते हैं। उन्होंने कहा, मैं यहां अपने दम पर जीतने आया हूँ। मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं है। मैं खुद को साबित करूंगा। बिग बॉस OTT 3 के इस सीजन में कई नए और दिल्चस्प कंटेस्टेंट्स शामिल हुए हैं। लेकिन अर्मान मलिक का यह बयान सबसे ज्यादा चर्चा में है। उनके इस बयान से शो में एक नया ट्विस्ट आ गया है। बिग बॉस OTT 3 के दर्शक अर्मान मलिक के इस बयान पर मिली जुली प्रतिक्रिया दे रहे हैं। कुछ लोग उनके आत्म विश्वास की तारीफ कर रहे हैं। जबकि कुछ लोग इसे घमंड मान रहे हैं। एक अन्य फैन ने लिखा अर्मान मलिक को खुद को साबित करने के लिए बहुत मेहनत करनी होगी। सिधार्थ शुकला जैसा बनना इतना आसान नहीं है। अर्मान मलिक का यहां बयान सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है और लोग इसे लेकर अपनी अपनी राय दे रहे हैं। बिग बॉस OTT 3 के इस सीजन में यहां देखना दिल्चस्प होगा कि अर्मान अपने इस बयान को कैसे साबित करते हैं। सिधार्थ शुकला के फैंस ने भी इस पर प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि सिधार्थ शुकला जैसा बनने के लिए अर्मान को बहुत महनत करनी होगी। उन्होंने कहा सिधार्थ शुकला ने अपनी जगा महनत और इमानदारी से बनाई है। अर्मान को भी यह साबित करना होगा अर्मान मलिक का यह बयान Big Boss OTT 3 के इस सीजन में एक नया मोड लेकर आया है सभी दर्शक इस सीजन को बड़े ध्यान से देख रहे हैं और अर्मान मलिक से बहुत उम्मीदे हैं अंत में अर्मान मलिक का सिधार्श शुकला से तुलना करने का बयान बिग बॉस OTT 3 में एक नई हलचल लेकर आया है अब देखना यहा है कि वे अपने इस बयान को कैसे साबित करते हैं और शो में आगे क्या होता है तो दोस्तों यह थी आज की ताजा खबर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले अपने पसंदीदा सेलेबरिटीज और मनोरंजन की ताजगी से भरी खबरों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें देखते रहें